हेलो गाइस, हमारे यूट्यूब चैनल pk ayurveda में आप लोगों के स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं, जो मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं आपका एक Hamdard कंपनी का हम्दोरॉइड कैप्सूल है, जो पिल्स के लिए बवासीर में उपयोग करवाई जाती है, जो जड़ी बूटी के द्वारा इस कैप्सूल को बनाई गई है। तो पूरे विस्तार से हम जानेंगे हम्दोरॉइड कैप्सूल के फायदे के बारे में, बेनिफिट के बारे में। इसे बवासीर से अगर परेशान हैं आप तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर हमारा वीडियो आप लोग आज पहली बार देख रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब। चलिए अब जान लेते हैं हम हम्दोरॉइड कैप्सूल में कौन कौन सा जड़ी बूटी के द्वारा इस कैप्सूल को बनाई गई है। यह एक आयुर्वेदिक कैप्सूल है जो जड़ी बूटी के द्वारा बनाई जाती है। यह Hamdard कंपनी इस कैप्सूल को बनाती है, जो Hamdard मेडिकल स्टोर में एक कैप्सूल बहुत आसानी से मिल जाता है। तो चलिए अब जान लेते हैं इसमें जड़ी बूटी के बारे में बात करें। इसमें जो मुख्य घटक इसमें जो डाली गई है आपका मुख्य घटक इसमें दारू हल्दी डाली गई है। दारू हल्दी डाला गया आपका, गुग्गुल डाला गया, नीम डाला गया है आदि बहुत से आयुर्वेदिक जड़ी बूटी को मिलाकर इस कैप्सूल को बनाई जाती है, जो बना बनाया आपका किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर में एक कैप्सूल बहुत आसानी से मिल जाता है। चलिए तो अब हम जानते हैं हम्दोरॉइड कैप्सूल के फायदे के बारे में पूरे विस्तार से। तो आप लोग हमारा इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो ये जो कैप्सूल है विशेषकर बवासीर में उपयोग करवाई जाती है। जैसे आपका Hamdard हम्दोरॉइड कैप्सूल बवासीर के लिए एक मजबूत और अधिक प्रभावशाली उपचार है। यह दर्द और खुजली को राहत देती है। अगर बवासीर में आपका दर्द है, खुजली है तो उसमें आपको राहत देती है या सूजन को कम करती है। साथ ही साथ अगर आपका रक्त आने की समस्या है बवासीर में, जैसे kuni bawasir में रक्त आता है, उसको रोकने के लिए काम करती है, रक्त को रोकती है और बवासीर की सूजन को ठीक करती है और घावों को तेज़ी से भरती है। जो मस्सा हो जाता है उसको आपको तेज़ी से भरती है और सुखाकर गिरा देती है। यह जो कैप्सूल है आपका बवासीर के लिए बहुत ही प्रभावशाली कैप्सूल है। इसका इस्तेमाल से आपका खून आने की समस्या, अगर बवासीर में खूनी वादी में खून आने की जो समस्या रहती है उसको रोक देती है। और ये आपका वादी में जो दर्द वगैरह, सूजन, मस्सा वाले बवासीर में भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल से मस्सा को सुखाकर गिरा देती है, जलन वगैरह को दूर करती है। और ये आपका बवासीर का मुख्य कारण होता है कब्ज। कब्ज अगर है तो बवासीर ठीक नहीं होता। कब्ज को दूर कीजिए और बवासीर को ठीक कीजिए। इसके साथ अन्य आयुर्वेदिक दवा का भी आप इस्तेमाल करें और बवासीर में जो कब्ज रहती है उसके लिए आप त्रिफला चूर्ण का इस्तेमाल करें। आदि आयुर्वेदिक दवा अपने डॉक्टर और वैद्य के सलाह के अनुसार बवासीर में उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं इस कैप्सूल का सेवन विधि और मात्रा के बारे में। इस कैप्सूल को आप लोग किस प्रकार सेवन कर सकते हैं। तो इस कैप्सूल का मात्रा है आपका एक से दो कैप्सूल सुबह शाम इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कैप्सूल सुबह नाश्ते के बाद, एक कैप्सूल शाम में इस कैप्सूल का इस्तेमाल करवाना चाहिए। और इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह के ही अनुसार इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि दोस्तों एक जो कैप्सूल है उम्र के हिसाब से इस कैप्सूल का इस्तेमाल करवाई जाती है और ये आपका रोगों के अनुसार इस कैप्सूल को दी जाती है। इसलिए इस कैप्सूल का इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर और वैद्य के ही सलाह के अनुसार उपयोग करें। और बात करें इस कैप्सूल का एमआरपी का दोस्तों, तो एक कैप्सूल एक पत्ते का जिसमें 10 कैप्सूल रहती है उसका करीब सैंतीस रुपया कीमत है। और ये आपका एक डब्बा जो इसका कीमत है, एक डब्बे में जो पाँच पत्ता रहता है, देख रहे हैं दोस्तों इस तरह से पाँच पत्ता रहता है, मतलब पचास कैप्सूल रहता है। तो इसका कीमत आपका एक सौ साठ रुपया कीमत पड़ती है पचास कैप्सूल का। तो आप लोग मेडिकल स्टोर से या आपका आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर में कैप्सूल बहुत आसानी से मिल जाता है, वहां से लेके आप इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हमारा वीडियो लास्ट होता है। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए।